जै शीरादे भक्तों आज हम आपके लिए यहां पर लेकर आए हैं सुभद्रा जी द्वारा रचित अनंत स्थव अनंत स्थव में दश लोकों में भगवान विश्णु के दस अवतारों का उलेख मिलता है इस अनंत स्थव का नियमित पाठ करने से साधक को अननत स्थरूप भगवान विश्णु का आशिर्वाद प्राप्त होता है जीवन की सभी समस्याएं दूर होती हैं और विशेश कर अननत चतुरदशी के दिन अननत स्थव का पाठ करने से बहुत ही शुपनाम मिलते हैं तो चलिए शुरू करते हैं अनन्त स्थ विश्वात्मा विगततमोर जोभिरीड्यह द्रत्वेमाम कमठवपुमेहिश जन्तम् तम्देवं शरणमहं गतोस्म्यनन्तम् यह प्रत्वीम सुर्भयाद्र सातलस्था मुद्धर तुम खुर निकरक्षता सुरोगह वाराहीम तनुम भजतत्रईनि वासस्तम् देवं शरणमहं गतोस्म्यनन्तम् है रण्यम कुलिशद्णम् पुरान खाग्रेर वक्षोयह सपदि विदार याश्चकार रालाधि प्रियहित क्रन सिंग रूपस्तम् देवं शरणमहं गतोस्म्यनन्तम् स्वरलोक स्थितिकरनाय युधारित्री त्रेधा विक्रमितुमयाचता सुरेशं भूत्वा वामन तनुरीश्वरं सुरानां तम्देवं शरणमहं गतोस्म्यनन्तम् यहक्षत्रम निहित परश्वधीन सर्वं छित्वात अच्छत जजलेन कर्म पित्र्यम् चक्रे विक्रम विभैवैक संपदीध्यस्तम् देवं शरणमहं गतोस्म्यनन्तम् योलो कत्रयवन वन्यमीश्वरानां मीशानो दश्वदनरणे निहन्तुम् रामो दाशर थिर्भूदू दार विर्यस्तम् देवं शरणमहं गतोस्म्यनन्तम् यह प्रत्वीमसुरभराति भंगुरार्ता नूद्धरतुम् मुसलहलायुदोवभूवः कालिंदीकर्षण दर्शिताति विर्यस्तम् देवं शरणमहं गतोस्म्यनन्तम् कंसादेश्त्रिदशरिपून पाचिकीशुर्यह प्रत्व्यामिह यदुननन्दनोवभूव बालार्क युतिविक सत्चरोज वक्त्रम्तम् देवं शरणमहं गतोस्म्यनन्तम् पाशन्दानकलिकलुशिक्रत्स्वधर्मां निश्येशं सपदि निराकरिश्नुरीशह यह कलकी भवति नितांत गोर रूपम् तम देवं शरणमहं गतोस्म्यनन्तम् इती सुभद्राकरितह अनन्तिस्तवह संपूर्णह इता हुआँ